Hello everyone, guys, my name is Vinit Kakriya and I am your quant teacher at this wonderful channel MBA Wallah by PW. तो दोस्तों number system की हम ऑलमोस्ट एंड के कगार पर आ चुके हैं और आज जो हम टॉपिक कंसेप्ट सीखने वाले हैं वो है constraint based question. Yes guys, number system में हमारा जो अगला टॉपिक है वो है constraint based question. So guys वैसे देखो आपने यूनिट डिजिट थ्योरम देखा, रिमाइंडर थ्योरम देखा, इन सारे टॉपिक्स में आपने देखी एक चीज की कुछ तो ट्रिक्स होती थी, कुछ तो कंसेप्ट होता था, फिर वो ऐसे बड़े से दिखने वाले क्वेश्चन ऐसे चुटकियों में सॉल्व हो जाते थे उन ट्रिक्स को यूज करने के बाद। लेकिन दोस्तों ये constraint based क्वेश्चन देखे जाए तो वैसे कोई टॉपिक नहीं है, ये एक वैरायटी ऑफ क्वेश्चन है। यस, कि क्वेश्चन में आपको constraint मतलब क्या होता है, देखो बोला ही है constraint बेस्ड क्वेश्चन, यानी क्वेश्चन किसके बेस्ड पे है, constraints के। और constraints मतलब क्या, कंडीशंस। यहाँ constraints का मतलब क्या है, कंडीशन, डिफरेंट डिफरेंट कंडीशन से भरा हुआ क्वेश्चन है, उन कंडीशन को सेटिस्फाई करने वाला बेस्ट ऑप्शन आपको ढूंढना है, है ना। तो क्वेश्चन आपको देगा ही वैसे थोड़ा सा वर्ड फॉर्म में होगा, है ना, वर्ड बेस होगा, ऐसे एक लाइन का नहीं होगा, कुछ तो कंडीशंस दी होगी उसने आपको, और उन कंडीशन को सेटिस्फाई करने वाला बेस्ट ऑप्शन कौन सा है वो आपको ढूंढना है, खत्म। तो इसमें हम ट्रिक्स नहीं, इसमें हम अप्रोचेस सीखेंगे, क्या क्या अप्रोचेस से हम क्वेश्चंस को सॉल्व कर सकते हैं। तो yes, approaches for solving constraint based question है ना, वो हम देखेंगे और सीधा फिर प्रैक्टिस क्वेश्चन स्टार्ट करेंगे। रादर इनफैक्ट हम बोल सकते हैं कि हम प्रैक्टिस क्वेश्चन से ही अभी अप्रोचेस को सीखेंगे। यस गाइज, तो हम डायरेक्ट अब क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं और मैं उन क्वेश्चंस भी आपको बताऊंगा कि कैसे कैसे आप अप्रोचेस को यूज कर सकते हो। लेकिन गाइज बिलीव मी 90% क्वेश्चन ये सॉल्व होते हैं with options. Yes, I repeat, 90% question जो कि इस कैटेगरी में फॉलो करते हैं, इस कैटेगरी में बिलोंग करते हैं constraint बेस्ड, वो सॉल्व होते हैं विथ ऑप्शंस। और दूसरा अप्रोच है कि क्वेश्चंस को पढ़ो, उसकी कंडीशन को समझो, इक्वेशन बनाओ, इक्वेशन को सॉल्व करो, क्वेश्चन खत्म। तो दो अप्रोच है बस और कुछ नहीं। पहला तो क्या है कि क्वेश्चन को पढ़ के कंडीशन बनाओ in the form of equation, मैं आपको वो भी बताऊंगा प्रॉपर एग्जांपल के साथ, और फिर उन इक्वेशन को सॉल्व करो जो हम ट्रेडिशनली करते हैं। और दूसरा बेस्ट स्मार्ट अप्रोच क्या है, जो मैंने अभी थोड़ी देर पहले कहा आपसे, जिससे मेजोरिटी ऑफ क्वेश्चन सॉल्व होंगे, वो है with option, going with option. बस कंडीशन को समझो और सीधा ऑप्शन से देखो कि कौन है इन कंडीशन को सेटिस्फाई करने वाला। तो गाइज वैसे देखे जाए तो ये जो वैरायटी, ये ओमेट, कई सारे ओमेट की डायरेक्ट वैरायटी है और ओमेट में ऑप्शंस दिए होते हैं। यस आप बोलोगे सर लेकिन कैट में तो कोई क्वेश्चन ऐसे होते हैं टीटा जहाँ पे ऑप्शंस नहीं दिए होते। <laughs> तो यस, इसलिए हम इक्वेशन अप्रोच भी सीखने वाले हैं। और वैसे देखा जाए तो ये जो टॉपिक है ना, ये आपको इनडायरेक्टली कैट में काम आएगा। इनडायरेक्टली कैट की अगर बात करूँ तो डायरेक्ट वे में कम, लेकिन इनडायरेक्ट वे में काफी काम आएगा। ऑप्शन से कैसे निपटना होता है ये आप सीखोगे, है ना, कई सारी चीजें जो कैट में इनडायरेक्टली आपको काम आएगी। लेकिन ओमेट की डायरेक्ट वैरायटी होती है और वहां तो ऑप्शन दिए होते हैं। तो गोइंग विथ ऑप्शन या फिर कंडीशंस आप जो है उनको इक्वेशन फॉर्म में कन्वर्ट करके सॉल्व करने का ऑप्शन, तो ये दो तीन अप्रोचेस हम सीखेंगे। वैसे तो दो ही है, एक कंडीशन को इक्वेशन में करो और एक गोइंग विथ ऑप्शन, ठीक है। और हम सीधा प्रैक्टिस क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं। तो ये रहा आपके सामने गाइस क्वेश्चन, देख लो।
The sum of the digit of two digit number. Question किसी टू डिजिट नंबर की बात कर रहा है, बच्चा बच्चा जानता है टू डिजिट नंबर कैसे दिखता है, ऐसे, है ना, जिसमें इसको हम क्या बोलते हैं, टेंस प्लेस। और ये सारा चीजें हम <clears throat> places, unit place, tens place, hundred place, place value, ये सब चीजें हम देख चुके हैं अपने लेक्चर नंबर टू में, है ना। तो number system के प्लेलिस्ट में आप लेक्चर नंबर टू में सब चीजें देख सकते हो, जिनको नहीं पता होगा, बाकी तो मेजोरिटी को पता ही है। <clears throat> सॉरी। तो यस, तो ये है वो two digit number. Three digit बोला होता तो हम एबीसी लेते, फोर डिजिट बोला तो एबीसीडी लेते। तो टू डिजिट नंबर की क्वेश्चन बात कर रहा है, वो मैंने ले लिया ए बी, जिसमें ए आपको दिख रहा है टेंस प्लेस, बी आपको दिख रहा है यूनिट प्लेस। तो the sum of digit of, किसकी बात कर रहा है, सम किसके, digit of this two digit number. तो यार <clears throat> मुझे खुद को डिजिट अब दिख रहा है ना, कौन है वो, ए एंड बी, उनका सम क्वेश्चन बोल रहा है इज टेन, उनका सम कितना है टेन। ये दे दी क्वेश्चन ने condition one. While when the digits are reversed, question बोल रहा है इसकी टोपी उसके सर, यानी ये ए बी जो दिख रहा है उसको बी ए कर दो, डिजिट्स को रिवर्स कर दो। तो गाइज अब देखो, अगर ओरिजिनल नंबर ए बी है तो उसका रिवर्स नंबर क्या होगा, बी। तो देखो when the digits are reverse the number decreases by 54। तो नंबर 54 से डिक्रीज हो रहा है, यानी जो ओरिजिनल नंबर है ना गाइज वो 54 से लेस हो रहा है। कब? अगर हम डिजिट को रिवर्स कर दे तो। तो जैसे इन डिजिट को मैं रिवर्स कर दूं तो बनने वाला नंबर यानी कि B A is what, less by 54 than of course original number. तो ओरिजिनल नंबर ए बी है उसको 54 से कम कर दो। देखो गाइस क्वेश्चन को पढ़ा, ये जो उसने हमें दी है <coughs> ये वन टू, ये क्या है, constraint. इसी को क्वेश्चन के लैंग्वेज में कंडीशन, constraint बोला जाता है, और इसलिए इस वैरायटी को बोला जाता है constraint based question. तो आपको बस वो constraint ढूंढनी है, कंडीशन ढूंढनी है, और एक तो इनको सॉल्व करो। दो इक्वेशन है, दो अननोन है, ए बी निकाल सकते हो आप, है ना। तो आप ए और बी निकालो, बट मुझे लगता है कि ये थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड हो जाता है। हाँ, कोई कोई क्वेश्चन ऐसे होते हैं जहाँ इक्वेशन अप्रोच चुटकियों में आंसर दे जाता है, तो वह go with equation approach. But majority question मैंने कहा आपसे किससे सॉल्व होंगे, गोइंग विथ ऑप्शन। तो यार ये दो कंडीशन है कि ऐसा कोई तो टू डिजिट नंबर है जिसके डिजिट का सम, यानी ए प्लस बी बोलो या बी प्लस ए एडिशन में तो चलता है टेन है, है ना, लेकिन वही डिजिट को अगर मैं रिवर्स कर दूं तो जो ओरिजिनल नंबर है वो 54 से डिक्रीज हो रहा है, यानी बी ए क्या हो रहा है, ओरिजिनल नंबर से, ओरिजिनल नंबर से 54 लेस, यानी ए बी माइनस फिफ्टी फोर। तो क्वेश्चन बोल रहा है find the changed number. Question का यहाँ पे सबसे बड़ा ट्विस्ट समझो गाइस, फाइंड चेंज्ड नंबर। उसने आपको ओरिजिनल नंबर निकालने नहीं बोला है, उसने आपको कौन सा नंबर निकालने बोला है, जो नंबर आपने रिवर्स करने के बाद चेंज हुआ ना, वो चेंज नंबर निकालने वाला। एक एक वर्ड इंपॉर्टेंट होता है जब आप क्वेश्चन पढ़ते हो, खासकर जब ये वर्ड बेस्ड क्वेश्चन होते हैं। आपने अरिथमेटिक में भी देखा, ये बड़े-बड़े क्वेश्चन होते हैं वर्ड्स में।
उसका एक एक वर्ड समझना जरूरी है, तो उससे फिर वक्त, हालात, जज्बात सब बदल सकते हैं, है ना। सो गाइज सिंपल सी बात है, आपको उसने बोल दिया है कि फाइंड दिस चेंज्ड नंबर, मतलब आपको बी ए निकालना है, ए बी मत ढूंढना ऑप्शन में। ये जो भी ऑप्शन है ये चिल्ला चिल्ला कर क्या दावा कर रहे कि मैं बी ए हूं, मैं बी ए हूं, मैं बी ए हूं, ए बी कोई नहीं इसमें से, है ना। ये सब दावा कर रहे हैं कि मैं बी ए हूं। तो अब बस आपको ऑप्शन के हिसाब से अगर जाना है तो एक एक ऑप्शन से क्या उठाना है, बी ए, क्योंकि क्वेश्चन ने आपको चेंज नंबर निकालने बोला है, मतलब बी ए निकालने बोला है। तो हर ऑप्शन में जो फर्स्ट डिजिट है वो बी को रिप्रेजेंट करेगा, सेकंड डिजिट ए को, फर्स्ट डिजिट बी को, सेकंड डिजिट ए को। और एक बार आपको बी ए ऑप्शन से मिल गया तो आप दिए हुए दोनों कंडीशन में रखो, जो भी ऑप्शन उसको सेटिस्फाई करेगा वो जीत गया। जैसे कि अगर मैं ऑप्शन ए की बात करूं तो ऑप्शन ए देखो फर्स्ट कंडीशन क्या है, A plus B should be ten, तो यहाँ पे ए कौन है, एट। मैंने बोला ना ये सब क्या है, बी ए है एट और बी क्या है टू, तो टेन। देखो ये फर्स्ट कंडीशन तो सेटिस्फाई हो रही है। सेकंड कंडीशन, सेकंड कंडीशन क्या है कि अगर बी ए, बी ए ये देखो ये ऑप्शन बी ए ही है ट्वेंटी एट, तो ये ओरिजिनल नंबर ए बी, तो मुझे बताओ अगर बी ए ट्वेंटी एट है तो ओरिजिनल क्या होगा? बच्चा भी बोल देगा सर ट्वेंटी एट का रिवर्स कर लो यानी एटी टू। तो अगर ये बी ए है तो ये ओरिजिनल नंबर ए बी से फिफ्टी फोर कम होना चाहिए। तो देखो अगर ये बी ए ट्वेंटी एट है तो ओरिजिनल नंबर एटी टू से क्या वो फिफ्टी फोर लेस है? यस यस गाइज, अगर आप ठीक से देखो तो eighty two minus fifty four is twenty eight, दोनों कंडीशन सेटिस्फाइड। ऑप्शन ए ने आपके सामने दोनों कंडीशन को सेटिस्फाई कर दिया, तो आंखें बंद करके ए पे टिक कर दो, क्योंकि यहाँ क्वेश्चन ने कोई तीसरी कंडीशन नहीं दी है, सिर्फ दो कंडीशन है और एक कोई तो ऑप्शन उसको सेटिस्फाई कर रहा है, तीसरी कोई कंडीशन ही नहीं है। दोनों अगर ऑप्शन ए सेटिस्फाई कर रहा है तो फिर बी सी डी देखने का सवाल ही नहीं होता, क्योंकि डेफिनेटली वो कोई ना कोई कंडीशन को ब्रेक कर रहे होंगे, क्योंकि दो ऑप्शन थोड़ी होंगे ना, दो आंसर थोड़ी होंगे। चाहे तो तसल्ली करना है तो देख लो, अगर मैं बी से जाता तो भले ही ए प्लस बी टेन, तो यस ये ए है नाइन, बी है वन, तो ये हो गया टेन। और ऐसे क्वेश्चन आंखों से कर सकते हो, तो मैं आपके अंडरस्टैंडिंग के लिए बताया। गोइंग विथ ऑप्शन आप आंखों से जा सकते हो, दो कंडीशन आंखों के सामने है, बस मन ही मन आंखों ही आंखों में रखो और देखो कौन सेटिस्फाई कर रहा है, है ना, टाइम भी बचेगा। यस, तो ये हुआ नाइनटीन। अगर क्वेश्चन बोल रहा है कि इसका मैं रिवर्स, मतलब नाइनटीन इज इक्वल टू, ये तो बी ए है ना, तो इसका रिवर्स से फिफ्टी फोर लेस, तो नाइनटीन का रिवर्स क्या होगा, जैसे ट्वेंटी एट का एटी टू, तो नाइनटीन का नाइनटी वन, क्या नाइनटीन ये फिफ्टी फोर लेस है देन नाइनटी वन? नहीं। अगर आप यहाँ देख लो गाइस तो ये हो गया थर्टी सेवन और नाइनटीन और थर्टी सेवन इक्वल है नहीं, तो देखो कोई ना कोई कंडीशन ब्रेक जरूर होगी आगे ऑप्शन में। यहाँ पर भी देख लो दोनों का टोटल भले ही टेन है, लेकिन क्या थर्टी सेवन ये सेवेंटी थ्री से फिफ्टी फोर लेस है, क्योंकि इसका रिवर्स हुआ सेवेंटी थ्री, तो अगर चेंज नंबर थर्टी सेवन है जो हमें निकालने बोला है तो ओरिजिनल नंबर सेवेंटी थ्री होगा, और ये दोनों का सब्ट्रैक्शन थर्टी सेवन आता है, नेवर, सेम फोर्टी सिक्स में भी नहीं होगा और डेफिनेटली नहीं होगा। क्योंकि जितनी कंडीशन दी है सारी की सारी अगर ऑप्शन ए सेटिस्फाई कर रहा है तो ए इज द आंसर। तो यार ऐसे क्वेश्चन को कंस्ट्रेंट बेस्ड क्वेश्चन बोला जाता है, और आज का topic is all about such type of question.
Constraint condition दी होगी, समझो, उसको सॉल्व करो। सॉल्व करने के दो अप्रोचेस, एक तो इसको traditionally two equation two unknown है ना, बी की वैल्यू ए में कन्वर्ट करो, यहाँ रखो, फिर यहाँ पे प्लेस वैल्यूज को यूज करो। ए होता है टेंस प्लेस तो इंटू टेन करना होता है, बी होता है यूनिट प्लेस। भूल गए होंगे तो लेक्चर नंबर टू देख लो, है ना, के लिए। लेकिन वो अप्रोच से जाना ही नहीं, मैं तो बोलूंगा सबसे बेस्ट क्या है, गोइंग विथ ऑप्शन, ठीक है। तो majority question going with option से सॉल्व होंगे, कुछ क्वेश्चन होंगे जहां पे हमें इक्वेशन से जाना ज्यादा ईजी होगा, वो हम कर लेंगे। तो एनीवेज गाइज यहाँ तक क्लियर है। दो <laughs> डिजिट नंबर जो हमने ए बी लिया, उनके डिजिट का सम टेन बोल दिया, लिख लिया। फिर अगर मैं उसको रिवर्स करूँ तो ये ओरिजिनल नंबर से फिफ्टी फोर लेस है, तो ओरिजिनल नंबर ए बी था, उससे फिफ्टी फोर लेस बी है। दो कंडीशन मिली, क्वेश्चन ने यहाँ ट्विस्ट डाल दिया, फाइंड द चेंज नंबर। जिसने ये नहीं पढ़ा वो गया, वो इन ऑप्शन को ए बी समझ लेता और फिर सेटिस्फाई कुछ भी नहीं होता। तो यहाँ पे बोला था चेंज नंबर यानी बी ए निकालना है, तो ये सारे option B A B A B A है, उससे देखा कौन सी दोनों ऑप्शन है जो दोनों कंडीशन सेटिस्फाई कर रहा है, तो ऑप्शन ए, इकलौता ऑप्शन ए, इसलिए ए इज द आंसर। बस गाइज अब इसी लॉजिक से सॉल्व करेंगे। अब इस क्वेश्चन में मैं आपको पिछले क्वेश्चन में ऑप्शन से जाने का मैंने आपको तरीका बताया, इस क्वेश्चन में इक्वेशन का बता देता हूँ, एंड then फिर फटाफट कुछ क्वेश्चन सॉल्व करेंगे और खत्म करेंगे। मैंने कहा ना इसमें ऐसी कोई ट्रिक नहीं है, यहाँ पे एक ही ट्रिक है कि जितना हो सको स्मार्टली सॉल्व करो और स्मार्टली मेजोरिटी क्वेश्चन ऑप्शन से सॉल्व होते हैं। चलो, each member of a picnic party contributed twice as many rupees as the total number of member. मतलब गाइस क्वेश्चन की लैंग्वेज देखो, यहाँ पे जो क्वेश्चन हमें बोलना चाहता है each member of the picnic party, picnic party में हुई है, वहां पे जितने भी लोग गए हैं contributed twice as many rupees, कितना कंट्रीब्यूट कर रहे हैं, डबल। किससे, लेकिन कंट्रीब्यूटेड ट्वाइस यानी double as many rupees as the total number of member. तो guys total number of members जितने भी आप लोग हैं, चलो मैं मान लेता हूं total number of members let's say x, तो हर एक ने कंट्रीब्यूशन कितना दिया, यानी कंट्रीब्यूशन पर हेड ईच बोला है क्वेश्चन ने, देखो क्लियरली बोला है each member of the picnic contributed double, किससे double, the total number of member, जितने टोटल नंबर ऑफ मेंबर है उससे डबल कंट्रीब्यूट किया है। तो टोटल नंबर ऑफ मेंबर अगर एक से, तो हर एक ने कितना कंट्रीब्यूट, कंट्रीब्यूट किया है, टू एक्स, यानी कंट्रीब्यूशन पर पर्सन है ये टू एक्स। तो मुझे बताओ गाइस, सिंपल देखो ये छोड़ो, मैं अगर आपको बोलूँ कि हम दस लोग पिकनिक के लिए गए, हर एक ने दो सौ, दो सौ कंट्रीब्यूट किया, टोटल अमाउंट कितना जमा होगा? सिंपल आप कैसे निकालोगे, देखो सर आप दस लोग थे, हर एक ने दो सौ, दो सौ जमा किया, टोटल अमाउंट निकला होगा दो हज़ार। मैं बोलूँ हम पंद्रह लोग थे, हर एक ने तीन सौ, तीन सौ जमा किया, आप बोलोगे सर फोर्टी फाइव हंड्रेड। मतलब आप टोटल अमाउंट कैसे निकाल रहे हो गाइस? <laughs> यहाँ पे टोटल कंट्रीब्यूशन जो है, टोटल अमाउंट बोलो या टोटल कंट्रीब्यूशन है, कैसे निकलेगा? हर एक, पहले तो कितने नंबर ऑफ मेंबर, तो total number of member x, और हर एक ने कितना कितना कंट्रीब्यूट किया, तो हर एक ने कंट्रीब्यूट किया टू एक्स। तो देखो गाइस ये कितना हुआ, टू एक्स स्क्वायर। <laughs> टू एक्स स्क्वायर हुआ टोटल अमाउंट। लेकिन क्वेश्चन ने क्या बोला है, and the total collection was three zero four two, मतलब जिसको हम टू एक्स स्क्वायर मान रहे हैं हमारे अजम्पशन के हिसाब से, हमारे वेरिएबल के हिसाब से, वो क्वेश्चन ने एक्चुअल दे दिया कि टोटल कलेक्शन हमारे हिसाब से जो टू एक्स स्क्वायर हुआ है वो क्वेश्चन के हिसाब से थ्री जीरो फोर टू हुआ है। देखो टू यहाँ डिवाइड कर लेगा तो ये कितना हुआ वन फाइव टू वन, और guys one five to one is nothing but thirty nine का स्क्वायर। वन फाइव टू वन क्या होता है, थर्टी नाइन का स्क्वायर होता है। तो अगर एक्स स्क्वायर ये थर्टी नाइन का स्क्वायर है तो taking square root on both side x कितना मिला थर्टी नाइन। एक्स थर्टी नाइन मिला मतलब आपको क्या मिला, total number of member present in the picnic, है ना, जो कि प्रेजेंट थे पिकनिक में, वो आपको मिला thirty nine. So the number of member present in the party, वही तो पूछा है, thirty nine is the answer. Simple है, one five to one thirty two का तो स्क्वायर आएगा नहीं, क्योंकि इसका जो भी स्क्वायर आएगा उसका यूनिट डिजिट फोर होगा, इसका यूनिट डिजिट, अरे टू का स्क्वायर तो फोर ही है, फोर्टी का स्क्वायर तो सिक्सटीन हंड्रेड है, तो ये तीन ऑप्शन तो वैसे ही कैंसिल हुए। मतलब मैं इनके लिए बता रहा हूँ कि अगर कोई स्टूडेंट सोच रहा होगा सर आपको तो पता था वन फाइव टू वन का ये थर्टी नाइन का स्क्वायर होता है, लेकिन हमें तो पता नहीं, और आपने भी हमें जो बेसिक सीखने बोला है वो थर्टी तक के स्क्वायर है, तो ये कैसे निकाले? तो भाई कॉमन सेंस, एक बार ऑप्शन पे नजर तो डाल दो, ये आंसर हो नहीं सकता, ये थर्टी, सिंपल सी बात है कि वन फाइव टू वन ये टू का स्क्वायर तो है नहीं, फोर्टी का तो है नहीं, थर्टी टू का भी नहीं है, क्योंकि उसका इतना तो आपको पता है यूनिट डिजिट से आपने सीखा है। थर्टी टू का स्क्वायर अगर निकालोगे तो उसका यूनिट डिजिट क्या आएगा, फोर। यूनिट डिजिट थ्योरम पता है ना, टू इंटू टू, सिर्फ यूनिट डिजिट से मतलब। तो पूरा आंसर जो चाहे आए, लेकिन यूनिट डिजिट फोर आना चाहिए, बट यहाँ पे फोर है नहीं, वन है। लेकिन देखो यहाँ थर्टी नाइन, इनफैक्ट आप ये भी देख लो थर्टी नाइन का स्क्वायर निकालोगे तो जो चाहे आंसर आए, लेकिन यूनिट डिजिट क्या होगा, nine into nine eighty one, देखो वन है बराबर वन, है ना। तो बाकी तो भाई स्क्वायर निकालने की ट्रिक्स भी आप काफ़ी सीख चुके हो, तो वो उससे भी जा सकते हो, लेकिन यहाँ तो ऑप्शन पे नज़र घुमाकर आपको आंसर आ गया। तो अब ये क्वेश्चन कैसे बेटर रहा, ये क्वेश्चन आपके लिए इक्वेशन अप्रोच से बेटर रहा, कुछ करना ही नहीं था। टोटल नंबर ऑफ मेंबर मान लिया एक्स, हर एक बंदा कितना कंट्रीब्यूट कर रहा है, double than the total number of member यानी टू एक्स, तो इन दोनों को अगर मैं मल्टीप्लाई करूँ तो मुझे मिला total contribution two x square. ये क्या मिला, टोटल कॉन्ट्रीब्यूशन, मन ही मन खत्म हो गया। बट हमारे हिसाब से टू एक्स स्क्वायर क्वेश्चन के हिसाब से क्या है, थ्री जीरो फोर टू, सॉल्व किया, टू से डिवाइड किया, स्क्वायर रूट लिया, फाइनली एक्स मिला थर्टी नाइन, एक्स मतलब total number of member present in the party जो कि थर्टी नाइन आ गया, और वही पूछा था, है ना। या आप इसको भी, भी तो ऑप्शन जा सकते थे, हर एक का स्क्वायर लो, मान लो दो मेंबर है, है ना, दो मेंबर है और हर एक ने कितना कंट्रीब्यूट किया है उसका डबल, यानी टू का डबल फोर, तो आठ हुआ। क्या मैच हुआ टोटल अमाउंट से जो क्वेश्चन ने दी है? नहीं, तो option A fail. Option B, अगर मैं थर्टी टू मेंबर मान लूँ, हर एक ने कितना कंट्रीब्यूट किया है इससे डबल यानी सिक्सटी फोर, क्या ये वन फाइव टू वन आने वाला है? नहीं, टू इंटू फोर एट आ रहा है यूनिट डिजिट, है ना, यूनिट डिजिट एट आ रहा है, तो ये three sorry three zero four two आ रहा है, नहीं।
यूनिट डिजिट वहाँ टू है ना, तो ये भी गया। अगेन यहाँ मैं फोर्टी मान लूँ तो हर एक ने एटी कंट्रीब्यूट किया, ये कितना आ रहा है थर्टी टू हंड्रेड, गलत। अगर मैं थर्टी नाइन मान लूँ तो हर एक ने कितना कंट्रीब्यूट किया, इससे डबल यानी सेवेंटी एट, इससे डबल यानी सेवेंटी एट। और गाइज इन दोनों को मल्टीप्लाई करके देख लो, आपको एग्जैक्ट थ्री जीरो फोर टू मिल जाएगा। चाहे तो यूनिट डिजिट ही देख लो, nine into eight seventy two बराबर टू आया। तो विथ ऑप्शन भी जा सकते थे, तो विथ ऑप्शन तो हमेशा ओपन है आपके लिए, लेकिन कभी कभार इक्वेशन अप्रोच से फास्ट हो जाता है, कुछ करना ही नहीं था। एक्स इंटू टू एक्स यानी two x square is three zero four two, तो व्हाट इज एक्स, खत्म। तो बस दोनों अप्रोच आप सीख लियो। अब फटाफट प्रैक्टिस क्वेश्चंस करते हैं कुछ, और बस ये टॉपिक यही है सब, ऑल अबाउट क्वेश्चन को ढंग से पढ़ना, एक एक कंडीशन को समझना और उसके हिसाब से दिमाग लगाना। Come on. Now the product of two digit number, देखो टू डिजिट नंबर कौन है यहाँ पे, अगेन ए बी। अब जब वो टू डिजिट नंबर बोलेगा मैं ए बी ले लूंगा, ये टेंस प्लेस, ये unit place. Now the product of two digit number by the number consisting of the same digit written in the reverse order. अच्छा क्वेश्चन क्या बोल रहा है, प्रोडक्ट किसका, ए बी का, किससे, उसी डिजिट के नंबर से, लेकिन रिटर्न इन रिवर्स ऑर्डर। अगर मैं ओरिजिनल नंबर ए बी ले लूं गाइस, तो क्वेश्चन बोल रहा है the product of this two digit number by a number, किससे, by a number consisting of same digit written in reverse order. तो सेम डिजिट है, ए और बी ही चाहिए बट रिवर्स ऑर्डर में, यानी बी है। तो इन दोनों का प्रोडक्ट क्वेश्चन बोल रहा है टू फोर थ्री जीरो है। Then find the lower number. Again नजर हटी दुर्घटना घटी, ये आप इस क्वेश्चन से समझ लोगे। अगर आप में से कोई भी स्टूडेंट इस वर्ड पे फोकस नहीं करता लोअर नंबर, तो वो पता है फिफ्टी फोर पे टिक कर देता पहले ही ऑप्शन। अब अगेन यहाँ पे आप देख के समझ गए होंगे कि आप बेस्ट अप्रोच क्या है सॉल्व करने का, गोइंग विद ऑप्शन। उसने बोला है फाइंड द लोअर नंबर, यानी इन दोनों में से, मतलब ये कंडीशन को सेटिस्फाई करने वाला इन चारों में से जो भी छोटा नंबर है वो बताओ। भाई उसने छोटा बोला है, आप अगर सोचोगे कि ऑप्शन से जाए, ऑप्शन से जाए तो लेट से ए बी फिफ्टी फोर है, तो उसका रिवर्स क्या हुआ फोर्टी फाइव, और पता है इन दोनों का मल्टीप्लीकेशन क्या हो रहा है टू फोर थ्री जीरो। तो आप तो बोलोगे अरे सर फिफ्टी फोर ने सेटिस्फाई कर दी कंडीशन, टिक कर दिया फिफ्टी फोर पे। बट गाइज अगर फिफ्टी फोर सेटिस्फाई कर रहा है, ऑफकोर्स फिफ्टी टू नहीं कर रहा है, क्योंकि fifty two into twenty five two four three zero नहीं है, है ना। सिक्सटी थ्री इंटू थर्टी सिक्स, इसका रिवर्स थर्टी सिक्स, ये भी टू फोर थ्री जीरो नहीं है। लेकिन गाइज अगर फिफ्टी फोर सेटिस्फाई कर रहा है तो फोर्टी फाइव भी तो करेगा ना, क्योंकि अगर मैं फोर्टी फाइव मान लूं वो ओरिजिनल नंबर, तो इसको same digit but written in reverse order, यानी फिफ्टी फोर से मल्टीप्लाई करूं फोर्टी फाइव का रिवर्स, तो क्या मिल रहा है टू फोर थ्री जीरो। अरे सिंपल है, मल्टीप्लीकेशन तो आपको मालूम है ना, थ्री इंटू टू करो या टू इंटू थ्री करो, सेम ही आंसर आता है। तो फिफ्टी फोर इंटू फोर्टी फाइव करो या फोर्टी फाइव इंटू फिफ्टी फोर करो, सेम ही आंसर आएगा।
तो गाइज इस कंडीशन को, यानी number, original number and same digit का number written in reverse order, इनका प्रोडक्ट 2430 आना चाहिए। ये इकलौती कंडीशन है। देन फाइंड द नंबर बोला होता तो फिर डेफिनेटली ऑप्शन में कोई एक ही सेटिस्फाई कर रहा होता, लेकिन उसकी चालाकी यहाँ थी, उसकी चालाकी इस कंडीशन में नहीं थी, उसकी चालाकी यहाँ थी। Find lower of the lower of this number, ऐसा नंबर जो इन इस कंडीशन को सेटिस्फाई कर रहा है और छोटा है। तो भाई इस कंडीशन को सेटिस्फाई करने वाले ये दो ऑप्शन थे, लेकिन क्वेश्चन ने लोअर पे टिक करने वाला, ऐसा नहीं कि go with the flow, first come first serve, पहला ए आ गया ए पे टिक कर दो ना, जिसने लोअर वर्ड नहीं पढ़ा वो गया, जिसने पढ़ा वो बच गया, जिसने नहीं पढ़ा उसने मेहनत करके भी बेकार। तो इसलिए अलर्ट रहो, सतर्क रहो, सुरक्षित रहो। Yes, 45 is the right answer. अगर उसने सिर्फ नंबर बोला होता ना तो दो ऑप्शन देता ही नहीं था करेक्ट, एक ही कोई तो देता, एक तो 45 देता है 54, बट उसने उसमें भी बाइफरकेट कर दिया ना कि आप आराम से सही समझ के टिक करो कि अगर मान लो मल्टीपल ऑप्शन इस कंडीशन को सेटिस्फाई कर रहे हैं तो उसी ऑप्शन पे टिक करो जो छोटा है। तो 54 भी उसको सेटिस्फाई कर रहा है क्योंकि उसके रिवर्स 45 से मल्टीप्लाई किया, सेम 2430 मिला। 45 भी कर रहा है क्योंकि उसके रिवर्स 54 से मल्टीप्लाई किया, सेम प्रोडक्ट मिला। बट छोटे पे टिक करने बोला तो 45 is the answer. Come on guys, next question. देखो, when we multiply the certain two digit number, again two digit number ले लिया हमने A B, by the sum of its digit. <laughs> अच्छा वो बोल रहा है ए बी को किससे मल्टीप्लाई करो, उसी के डिजिट के सम से। तो उसके डिजिट कौन है, ए एंड बी, तो उनके डिजिट ये ए और बी डिजिट के सम से मल्टीप्लाई करना है। तो क्या बोल रहा है, then 405 is achieved. तो हमें पहला प्रोडक्ट मिल रहा है 405, यानी A B into A plus B is what, 405। This is your first condition. Now if you multiply the same number written in reverse order of the same digit, तो देखो गाइस सेम डिजिट से बनने वाला number but written in reverse order को इफ यू मल्टीप्लाई किससे, by the sum of digit, तो सम ऑफ डिजिट तो ए प्लस बी बोलो या बी प्लस ए बोलो सेम ही रहेगा, बी प्लस ए बोलो या ए प्लस बी बोलो, है ना, two plus three, three plus two same ही रहता है। बट इस बार क्या बदल गया, इस बार ये नंबर बदल गया, ए प्लस बी आप मल्टीप्लाई किससे कर रहे हो, सम ऑफ द डिजिट, ऊपर भी नीचे भी, और डिजिट तो वही है, है ना, तो सम ऑफ द डिजिट तो सेम ही रहेगा, ए प्लस बी बोलो या बी प्लस ए बोलो, लेकिन एक प्रोडक्ट एक नंबर कौन सा बदला, पहले इसमें आपने ओरिजिनल नंबर ए बी को मल्टीप्लाई किया था, दूसरे इसमें same number written in reverse order यानी बी ए से मल्टीप्लाई कर रहे हो, और उस वजह से प्रोडक्ट बदल गया, वी गेट 486। <coughs> तो क्वेश्चन बोल रहा है फाइंड द नंबर, तो वो नंबर निकालो गाइस, ये ओरिजिनल नंबर ए बी निकालो जो इन दोनों कंडीशन को सेटिस्फाई कर रहा है। अगेन बेस्ट ऑप्शन क्या है यहाँ, गोइंग विथ ऑप्शन। तो कौन है वो ए बी जो इन दोनों कंडीशन को सेटिस्फाई कर रहा है, यानी अगर उसको मैं उसके सम से मल्टीप्लाई करूँ तो 405 मिले, और उसी के रिवर्स को मैं सेम सम से मल्टीप्लाई करूँ तो 486 मिले। Come on guys, option A देखो, ऑप्शन है 81। अगर मैं मान लूँ कि ये ए बी एटी वन है, ये ए बी एटी वन है, तो उसका सम क्या आया एट प्लस वन नाइन, और अगर मैं नाइन से मल्टीप्लाई करूँ मेरे को सेवन ट्वेंटी नाइन मिल रहा है, ये यहीं पे खत्म। एक कंडीशन भी फेल तो ऑप्शन फेल। तो ये पहली कंडीशन फेल हो गई ना, क्योंकि ओरिजिनल नंबर को ए प्लस बी से मल्टीप्लाई यानी एट प्लस वन नाइन से मल्टीप्लाई करने के बाद फोर जीरो फाइव नहीं मिला, तो ऑप्शन ए गया। ऑप्शन बी देखो फोर्टी फाइव, तो इसका सम क्या है फोर प्लस फाइव नाइन। इसको अगर मैं मल्टीप्लाई करूँ तो forty five into nine four zero five बिल्कुल मैच हो रहा है गाइस। पहला प्रोडक्ट क्या आना चाहिए, ओरिजिनल नंबर और दोनों का सम, ओरिजिनल नंबर और दोनों डिजिट का सम आना चाहिए फोर जीरो फाइव। फिर क्वेश्चन ने बोला है कि अगर ओरिजिनल का मैं रिवर्स करूँ तो फोर्टी फाइव का रिवर्स फिफ्टी फोर और उसको इसी सम से फाइव प्लस फोर नाइन से मल्टीप्लाई करूँ तो फोर एटी सिक्स आना चाहिए। आ रहा है, चेक कर लो, forty five into nine four zero five, यानी ओरिजिनल नंबर जो आपको निकालने बोला है क्वेश्चन ने, फाइंड द नंबर। अब आप बोलोगे सर यहाँ तो कहाँ ओरिजिनल वर्ड मेंशन है, उसने तो बोला है सिर्फ फाइंड द नंबर। भाई अगर क्वेश्चन साइलेंट भी है ना तो फाइंड द नंबर यानी ओरिजिनल ही होता है, है ना। जैसे एक क्वेश्चन में आपने देखा था फाइंड द चेंज नंबर, ऐसा कुछ अलग वो बोलेगा तो समझ जाना, फाइंड द रिवर्स नंबर तो बी ए बोल रहा है, चेंज नंबर तो बी ए बोल रहा है। अगर वो कुछ भी नहीं बोल रहा है, फाइंड द नंबर यानी ओरिजिनल, तो ओरिजिनल तो आपने ए बी माना था, तो अगर मैं ए बी फोर्टी फाइव को लूँ और नाइन से डिजिट के सम से मल्टीप्लाई करूँ, मैच हो गया, फोर जीरो फाइव जो उसने बोला था हमें मिल गया। और उसी के रिवर्स यानी फिफ्टी फोर को सेम सम से मल्टीप्लाई करूँ, क्योंकि फाइव प्लस फोर भी नाइन ही होता है, तो फोर एटी सिक्स मिल रहा है। तो गाइज ऑप्शन बी इकलौता ऑप्शन है जो इन दोनों कंडीशन को सेटिस्फाई कर रहा है, इसलिए B is the right answer. आप चाहे तो थर्टी सिक्स को नाइन से मल्टीप्लाई करना फेल हो जाएगा। फिफ्टी फोर अगर मैं ओरिजिनल नंबर फिफ्टी फोर को नाइन से मल्टीप्लाई करूँ मेरे को फोर एटी सिक्स मिलेगा। आप बोलोगे सर मिल तो गया, अरे भाई ये तो रिवर्स वाले नंबर का आंसर है ना, ओरिजिनल नंबर का आंसर फोर जीरो फाइव आना चाहिए, इसलिए फिफ्टी फोर भी फेल है, समझ रहे हो। तो इसलिए करेक्ट आंसर बी है, ओरिजिनल forty five into nine four zero five, reverse fifty four into nine four eighty six, find the number यानी original forty five. Come on guys, देखो फटाफट। तो द इस बार फ्रैक्शन पूछा है, the denominator of an irreducible. सबसे पहले तो इस वर्ड को समझो गाइस, इररिड्यूसिबल मतलब क्या, जो फर्दर रिड्यूस नहीं होता। जैसे अगर मैं बोलूं सिक्स बाय नाइन, क्या ये इररिड्यूसिबल है? नहीं, ये फर्दर रिड्यूस होता है। इनको मैं थ्री थ्री से डिवाइड कर सकता हूँ, तो ये क्या बन गया टू बाई थ्री, बराबर, ये क्या बन गया टू बाई थ्री। तो ये इररिड्यूसिबल नहीं है। हाँ, अगर मैं बोलूँ सेवन बाय नाइन तो क्या ये इररिड्यूसिबल है? यस। मैं बोलूँ इलेवन बाय सेवनटीन, क्या ये इररिड्यूसिबल है? यस। मैं बोलूँ, अ, फाइव बाय सिक्सटीन, क्या ये इररिड्यूसिबल है? यस। ये फर्दर रिड्यूस नहीं हो रहा है ना। तो यस, क्वेश्चन ने सबसे पहले तो फ्रैक्शन को इररिड्यूसिबल बोला है, है ना। तो यार अगर मैं देखूँ ऐसा फ्रैक्शन जो इररिड्यूसिबल है, ये तो है, ये तो है, ये तो है, लेकिन ऑप्शन ए वहीं पे कैंसिल, क्योंकि देखो आप विथ ऑप्शन जा रहे हो तो जितने जल्दी ऑप्शन को कैंसिल करो उतने जल्दी आप करेक्ट आंसर पे पहुंचोगे ना। तो वो जिस फ्रैक्शन की बात कर रहा है वो इररिड्यूसिबल है, और इन चारों ऑप्शन में इररिड्यूसिबल ए तो बिल्कुल नहीं है, तो ए तो वही गया।
बी सी डी अभी भी जिंदा है। नाउ अब देखो मैं अगेन जब वो टू डिजिट नंबर बोलता है मैं ए बी ले लेता था, लेकिन इस बार उसने हमें फ्रैक्शन बोला है, तो फ्रैक्शन तो ऐसा नहीं दिखता है। फ्रैक्शन कैसा दिखता है? फ्रैक्शन दिखता है इस तरह। तो ये मान लेता हूं मैं अपना फ्रैक्शन, जस्ट कंडीशन को समझने के लिए, कंडीशन को बनाने के लिए। तो ए क्या हुआ मेरा न्यूमरेटर, बी क्या हुआ डिनोमिनेटर, है ना। ये हुआ ओरिजिनल फ्रैक्शन जिसका न्यूमरेटर है ए, डिनोमिनेटर है बी। तो क्वेश्चन बोल रहा है if the denominator of an irreducible fraction is greater than numerator by two. तो पहली कंडीशन क्या है गाइस? डिनोमिनेटर। तो मेरे अजम्पशन, अजम्पशन के हिसाब से डिनोमिनेटर कौन है? बी। मेरे अजम्पशन के हिसाब से डिनोमिनेटर बी, ये न्यूमरेटर से यानी ए से दो से बड़ा है। The denominator of an irreducible, ये इररिड्यूसिबल है, फ्रैक्शन इज ग्रेटर, तो देखो डिनोमिनेटर ग्रेटर है देन न्यूमरेटर बाय टू, जितना भी न्यूमरेटर है उससे दो से ज्यादा डिनोमिनेटर है इन शॉर्ट, ठीक है। ये होगी first condition. If we reduce, first condition को समझो, if we reduce the numerator of the reciprocal fraction, guys जैसे अब तक क्या होता था रिवर्स नंबर, ए बी का रिवर्स बी है, है ना, रिवर्स वर्ड यूज होता था। अब क्या यूज हो रहा है? रेसिप्रोकल, क्योंकि ये फ्रैक्शन है ना, अगर ए बाई बी है तो उसका रेसिप्रोकल बी बाय ए। तो क्वेश्चन क्या बोल रहा है, if we reduce the numerator of reciprocal fraction, तो पहले तो इसका रेसिप्रोकल लो, तो इसका रेसिप्रोकल क्या हुआ बी बाय ए, और रेसिप्रोकल लेने के बाद जो न्यूमरेटर आ रहा है उसको क्वेश्चन रिड्यूस करने की बात कर रहा है by three. If we reduce the numerator of reciprocal fraction, देखो ये रेसिप्रोकल फ्रैक्शन है बाय थ्री, तो न्यूमरेटर को थ्री से रिड्यूस करो, रिड्यूस मतलब माइनस करो। तो numerator of reciprocal fraction is B, जिसको अगर मैं थ्री से रिड्यूस करूं, क्वेश्चन बोल रहा है and subtract the given fraction, given fraction मतलब ओरिजिनल फ्रैक्शन, अगर मैं इसमें से ओरिजिनल फ्रैक्शन सब्ट्रैक्ट करूं फ्रॉम द रिजल्टिंग वन, यानी ये जो भी मुझे मिला है रेसिप्रोकल के न्यूमरेटर में से थ्री माइनस करने के बाद जो भी रिजल्टेंट फ्रैक्शन मुझे मिला है उसमें से अगर मैं सब्ट्रैक्ट करूं गिवन फ्रैक्शन यानी कि original fraction, then we get one by fifteen. खत्म। तो फाइंड द फ्रैक्शन यानी ए बी निकाल, ए बाई बी निकालना है। और जैसे मैंने कहा था यहाँ पे एक कंडीशन हिडन थी ही जिस पर आपका फोकस जाना जरूरी था, उससे आपका टाइम बचेगा, इररिड्यूसिबल, ठीक है ना। तो इस लॉजिक से, ये भी तो एक कंडीशन थी ना, इस लॉजिक से ऑप्शन ए तो गया, मतलब आप अभी जो गोइंग विद ऑप्शन जा रहे होंगे तो सीधा शुरुआत कहाँ से करो, बी से, ऑप्शन बी से। चमका गाइस। तो ओरिजिनल फ्रैक्शन अगर मेरा ए बाई बी है गाइस, तो क्वेश्चन बोल रहा है पहली कंडीशन कि ये तो इररिड्यूसिबल है, ठीक है, फर्दर रिड्यूस नहीं होना चाहिए। नाउ इसका न्यू जो डिनोमिनेटर है ओरिजिनल का यानी कि बी, ये न्यूमरेटर से दो से बड़ा है, ठीक है। और फिर दूसरी कंडीशन कि अगर मैं इसका रेसिप्रोकल लूँ, है ना, यानी बी बाय ए और उसके न्यूमरेटर से, यानी जो रेसिप्रोकल मिला उसका न्यूमरेटर है बी, उसमें से थ्री रिड्यूस करूँ और इस रिजल्टेंट फ्रैक्शन में से गिवन फ्रैक्शन यानी ओरिजिनल फ्रैक्शन माइनस करूँ तो मुझे वन बाय फिफ्टीन मिलना चाहिए। तो find the given fraction, given fraction मतलब यही ओरिजिनल फ्रैक्शन। तो गाइज देख लो अब ऑप्शन ए तो गया क्योंकि रिड्यूसिबल नहीं था, बी से ट्राई करो। क्या ऑप्शन, अब मुझे बताओ अगर मैं ऑप्शन बी से जाऊँ तो ये कौन हुआ मेरा न्यूमरेटर ए जो मैंने एज्यूम किया, और ये क्या हुआ डिनोमिनेटर बी, है ना। तो ऑप्शन ए में, सॉरी ऑप्शन बी में न्यूमर डिनोमिनेटर यानी कि बी यानी कि फाइव, ये न्यूमरेटर यानी कि थ्री से दो से बड़ा होना चाहिए। यस देखो बिल्कुल सही है, फाइव जो है वो थ्री से दो से बड़ा है, है ना। नाउ अगर मैं इसका रेसिप्रोकल लूँ सेकंड कंडीशन, तो ये क्या हुआ फाइव बाई थ्री, है ना, रेसिप्रोकल ए बाई बी का बी बाई ए, और उसके न्यूमरेटर में से थ्री माइनस करूँ और जो मिला उसमें से गिवन फ्रैक्शन माइनस करूँ तो मुझे वन बाई फिफ्टीन मिलना चाहिए। चेक कर लो वन बाई फिफ्टीन मिल रहा है कि नहीं। फाइव, ये थी condition वन, ये condition टू देखो, five minus three two by three minus three by five. अगर मैं यहाँ क्रॉस सब्ट्रैक्शन करूँ, कैसे करते हो आप, five into two ten minus three into three nine, देखो माइनस साइन इसलिए minus upon denominator into denominator. Guys exact one by fifteen मिला, उसने कहा था वन बाई फिफ्टीन आना चाहिए, एग्जैक्ट वन बाई फिफ्टीन आया। और इसके अलावा और कोई कंडीशन है, थ्री बाई फाइव इरिड्यूसिबल है, सेटिस्फाइड। इसका डिनोमिनेटर न्यूमरेटर से दो से बड़ा है, सेटिस्फाइड। इसके रेसिप्रोकल करने के बाद उसके न्यूमरेटर में से थ्री माइनस करने के बाद जो मिला उसमें से ओरिजिनल माइनस किया, वन बाई फिफ्टीन आना चाहिए, आ गया। इसके अलावा क्वेश्चन ने कोई भी अलग कंडीशन दी है नहीं, तो आंखें बंद करके बी पे टिक करो क्योंकि पक्का बाकी फेल होने वाला है। यकीन नहीं होता तो फ्री टाइम में ट्राई कर लेना, फ्री टाइम में ट्राई कर लेना, कहीं ना कहीं वो फेल जरूर होंगे। एक तो फर्स्ट कंडीशन में, सेकंड में कहीं ना कहीं फेल जरूर होंगे। ठीक है गाइस, तो एकदम इजी, मतलब कोई बड़ी बात नहीं। आप जैसे अब तक two digit number three digit number को कर रहे थे, इस बार फ्रैक्शन में आया था, बट हलवा क्वेश्चन था। डन, हलवा क्वेश्चन था। एक बार वापस देख लो, original fraction A by B, first condition numer denominator ये न्यूमरेटर से दो से बड़ा, सेकंड कंडीशन रेसिप्रोकल लेने के बाद न्यूमरेटर को थ्री से माइनस करने के बाद इसमें से ओरिजिनल फ्रैक्शन माइनस करो, वन बाई फिफ्टीन आना चाहिए। और सबसे मेन इरिड्यूसिबल, इसलिए ये कैंसिल। तो ये मिला हमारा ओरिजिनल ए और बी इसके हिसाब से। तो वाकई में कंडीशन इसको अगर मैं देखूँ तो फर्स्ट कंडीशन सेटिस्फाई हो रहा है, फाइव जो है थ्री से दो से बड़ा, फिर इसका रेसिप्रोकल लिया, न्यूमरेटर में से थ्री माइनस किया और गिवन में से ओरिजिनल फ्रैक्शन यानी कि थ्री बाई फाइव माइनस किया। चेक कर लेने क्या मिल रहा है, क्वेश्चन के हिसाब से मिलना चाहिए वन बाई फिफ्टीन। तो ये हुआ subtraction two by three minus three by five, cross subtraction किया ten minus nine upon five into three fifteen, exact one by fifteen मिला। इसलिए आंसर क्या मिला गाइज, ऑप्शन बी। चमका, बहुत आसान यार। चलो देखो, a student was asked to multiply a number by three by two but he divided the number by three by two, his result was ten less than the correct answer, find the number.
अगेन गाइस, एक कोई तो नंबर है जो क्वेश्चन आपको निकालने बोल रहा है ना, मान लो वो नंबर मैं ले लेता हूँ एक्स। क्वेश्चन ने क्या बोला था, a student was asked to multiply the number by three by two. उसको हमने बोला था कि इस नंबर को मैंने मान लिया है कि नंबर है एक्स, तो इस नंबर को थ्री बाई टू से मल्टीप्लाई करना। हमने क्या बोला था उसको, थ्री बाई टू से मल्टीप्लाई करना, ये हम उससे एक्सपेक्ट कर रहे थे, ये हम उसको करेक्ट मान रहे थे। लेकिन भाई साहब ने क्या कर दिया, but he divided the number by three by two. उसने एक्स को थ्री बाई टू से मल्टीप्लाई ना करते हुए थ्री बाई टू से डिवाइड किया। In short, in short two by three से मल्टीप्लाई किया ना, क्योंकि थ्री बाई टू अगर ऊपर जाएगा तो ये थ्री टू बाई थ्री बन जाएगा। तो देखो इसने करना था ये, बट इसने कर दिया ये, और क्वेश्चन ये रॉन्ग हुआ फिर। तो उस वजह से सिंपल है ना, ऑपरेशन ही बदल दिया। थ्री बाई टू से मल्टीप्लाई करना था, उसने टू बाई थ्री से मल्टीप्लाई कर दिया। कैसे आया टू बाई थ्री, मैंने आपको एक्सप्लेन किया। तो उस वजह से उसका जो आंसर आया वो दस लेस आया। His result was ten less than the correct, यानी जो करेक्ट आंसर आना चाहिए था ना उससे दस कम, उससे दस कम ये उसका रॉन्ग आंसर आया गाइस। ये कंडीशन आपको बोली। और करेक्ट क्या है, three by two x. Wrong क्या है, टू बाई थ्री एक्स। बस ये बन गई कंडीशन। अब चाहे तो आप इसको इक्वेशन से भी सॉल्व कर सकते हो। पूरा इक्वेशन एक्स के फॉर्म में बन गया है। टू बाई थ्री एक्स को इधर लेके आओ, टेन को उधर लेके जाओ, फिर एक्स को कॉमन लेके three by two minus two by three कर लो और एक्स को अलग कर देना बाद में। वैसे भी कर सकते हो, या go with the option, go with the option. पता है गाइस, पहले तो आप उसी ऑप्शन से सॉल्व करो। अगेन आपको एक हिंट, देखो यहाँ एक्स को आप थ्री बाई टू से मल्टीप्लाई कर रहे हो, इन शॉर्ट टू से डिवाइड कर रहे हो। मल्टीप्लाई तो हम थ्री से किसी को भी कर लेंगे, लेकिन टू से डिवाइड कर रहे हो तो एक्स जरूर ऐसा होना चाहिए जो टू का मल्टीपल हो। अगेन यहाँ पे हम एक्स को टू बाई थ्री से मल्टीप्लाई कर रहे हैं, यानी थ्री से डिवाइड कर रहे हैं। यहाँ पे थ्री बाई टू से मल्टीप्लाई यानी टू से डिवाइड, यहाँ टू बाई थ्री से मल्टीप्लाई यानी थ्री से डिवाइड। तो आंसर आपका, आपको निकालने क्या बोला है, फाइंड द नंबर, यानी एक्स निकालने बोला है। तो इन चारों ऑप्शन में से एक्स जरूर वो है जो टू से भी कंप्लीटली डिवाइड होता है, थ्री से भी कंप्लीटली डिवाइड होता है, क्योंकि आंसर देखो इंटीजर फॉर्म में आ रहा है ना टेन, तो पक्का ये डिविजिबल होना चाहिए टू से थ्री से, जो भी एक्स है। और इन पूरे ऑप्शन में गाइज ये टू से डिवाइड होता है, थ्री से नहीं, ये टू से डिवाइड होता है, थ्री से नहीं, ये थ्री से डिवाइड होता है, टू से नहीं, इसलिए तीनों cancel. Only twelve is the answer जो टू से भी और थ्री से भी डिवाइड होता है। देखो आपकी थॉट प्रोसेस क्लियर होने से कितनी चीजें आप बचा सकते हो। शुरुआत ही ऐसे करने की जरूरत नहीं है वैसे क्वेश्चन में, शुरुआत ही ऐसे ऑप्शन से करो जो ज्यादा पॉसिबिलिटी रखता है आंसर बनने की। तो ट्वेल्व देखो, अगर मैं यहाँ ट्वेल्व रख दूँ, three by two into twelve minus ten, क्या ये two by three into twelve के बराबर आता है? चेक कर लेते हैं। ये कितना हुआ, six into three eighteen minus ten, ये कितना हुआ फोर इंटू टू एट, क्या ये एटीन माइनस टेन एट होता है? Is equal to eight. Yes, इस इक्वेशन की जो क्वेश्चन ने दिया है उसकी इक्वालिटी सेटिस्फाई करने वाला इकलौता ऑप्शन कौन है? ऑप्शन बी। ठोक दो फिर बी पे आंसर।
B should be the right answer guys. इतना इजी था, सिंपल। उसने बोला था कि भाई ये कोई तो नंबर है, मान लो एक्स, उसको हमने थ्री बाई टू से मल्टीप्लाई करने बोला था, यानी three by two into x हमने उसको बोला था, बट गधे ने क्या किया, उसको टू बाई थ्री से मल्टीप्लाई कर दिया। समझ रहे हो ना, उसने टू बाई थ्री से ऐसा नहीं बोला क्वेश्चन ने, उसने बोला है कि थ्री बाई टू से मल्टीप्लाई करने बोला था, उसने थ्री बाई टू से डिवाइड कर दिया। तो थ्री बाई टू से डिवाइड करना is nothing but three by two ऊपर जाके क्या हो गया, टू बाई थ्री से मल्टीप्लाई करना। तो उसका जो करेक्ट आंसर है, करेक्ट क्या था ये, वो टेन लेस है देन द जो उसको मिला है रॉन्ग। तो करेक्ट आंसर उसका ये एक्सपेक्टेड था, थ्री बाई टू से मल्टीप्लाई इज टेन लेस, टेन लेस बोला है इसलिए माइनस किया देन द दस किससे कम है, करेक्ट से। कौन सा आंसर, उसका रॉन्ग वाला। सिंपल है ना, करना ये था, उसने ये कर दिया, तो जो आया वो करेक्ट से दस कम है। और इसको आप चाहे तो इक्वेशन से सॉल्व कर लो, एक्स फाइंड कर लो, या फिर गो विद द ऑप्शन, और ऑप्शन भी ऐसा लो जो टू से भी डिवाइड हो, क्योंकि एक्स निकालना है, तो टू से भी डिवाइड हो, थ्री से भी डिवाइड हो, और ट्वेल्व से हमने स्टार्ट किया और ट्वेल्व ने वाकई में सेटिस्फाई किया। Three by two times of twelve कितना हुआ, eighteen minus ten, two by three times of twelve <laughs> कितना हुआ, एट। तो यार देखो eight is equal to eight. चमका गाइस। तो बहुत आसान है यार, कंस्ट्रेंट बेस्ड केस में और कुछ नहीं है। आप चाहते तो इसी को आप इक्वेशन से भी सॉल्व कर सकते थे, आप इसी को ऑप्शन से भी जा सकते हो। मैंने कहा है ऑप्शन ज़्यादा टाइम पर आपको काम आता है, ज़्यादा क्वेश्चंस में काम आता है, और आपको ये बड़े बड़े भले ही इक्वेशन उसने कॉम्प्लिकेटेड दे दी हो, जैसे कि थोड़ी देर पहले आपने फ्रैक्शन का देखा था, लेकिन जब आप ऑप्शन से जाते हो ना तो ये हलवा बन जाता है क्वेश्चन। ठीक है गाइस, तो आई होप आपको कॉन्फिडेंस आ रहा होगा। अब ऐसे क्वेश्चन आप कोई भी एग्जाम हो जाए आप पेल दोगे। ठीक है, चलो और थोड़े कॉन्फिडेंस के लिए कुछ और मजेदार मजेदार क्वेश्चंस कर लेते गाइस, ध्यान देना मस्त है ना। कुछ क्वेश्चन करेंगे फिर ये टॉपिक तो बस यही है, तो नया तो कुछ है नहीं, बस प्रैक्टिस के लिए कुछ क्वेश्चंस करते हैं और बस खत्म करते हैं। तो देखो, if one third of one fourth of a number, कोई तो नंबर के one third of one fourth की बात चल रही है, तो मैं वो नंबर एक्स मान लेता हूँ। तो क्वेश्चन क्या बोल रहा है, इफ, जैसे बोल रहा है वैसे कंडीशन बना दो। If one third of, of यानी इंटू होता है, वन फोर्थ ऑफ, ऑफ यानी इंटू होता है, नंबर यानी कि एक्स इज फिफ्टीन। मैंने नंबर को क्या मान लिया, एक्स, तो वन थर्ड यानी वन बाई थ्री, ऑफ मतलब इंटू, वन फोर्थ यानी वन बाई फोर, ऑफ मतलब इंटू, नंबर यानी कि x is फिफ्टीन। तो देखो ये क्या हुआ, one into one into x, x upon twelve is fifteen. अब x ट्वेल्व इधर मल्टीप्लाई हो गया, फिफ्टीन इंटू ट्वेल्व वन एटी। आपको नंबर मिल गया वन एटी, लेकिन होल्ड ऑन, क्वेश्चन ने इस बार नंबर नहीं पूछा है, क्वेश्चन बोल रहा है then three tenth of that number. आपने वो नंबर तो निकाल लिया, लेकिन क्वेश्चन ओरिजिनल नंबर नहीं पूछ रहा है, उसका थ्री बाई टेंथ पूछ रहा है। Three by tenth of number यानी कि एक्स, तो three by tenth of one eighty, zero zero कटा, एटीन थ्री जार फिफ्टी फोर। तो देख लो गाइज, यहाँ पे अब डायरेक्ट करना ज़्यादा बेटर था।
डायरेक्ट करना ज़्यादा बेटर था गोइंग विथ ऑप्शन के कंपैरिजन में, है ना? तो यस सिंपल क्वेश्चन है, आपको बोल दिया one third of one fourth of a number is fifteen, जो भी नंबर उससे वो सॉल्व करने के बाद आया उसका थ्री टेंथ लेना था फटाफट। तो जो आप दोनों चीजें समझ गए हो, जिस क्वेश्चन में जो बेस्ट लग रहा है उससे जाओ यार, खत्म। थ्री टाइम्स द फर्स्ट, देखो क्वेश्चन क्या बोल रहा है, three times the first of three consecutive odd integer. भाई यहाँ पे तीन नंबर की बात हो रही है, वो भी कॉन्जिक्यूटिव ऑड नंबर है, कॉन्जिक्यूटिव ऑड नंबर है। तो गाइज एक चीज तो आपको पता होगा कि कोई भी कॉन्जिक्यूटिव ऑड नंबर में हमेशा दो दो का डिफरेंस होता है। आप देख लो ना यार, ऑड नंबर, ऑड नंबर की पूरी सीरीज उठाकर देख लो। कॉन्जिक्यूटिव मतलब क्या, एक के बाद एक, एक के बाद एक, एक के बाद एक, और हमेशा दो कॉन्जिक्यूटिव, कोई भी दो कॉन्जिक्यूटिव ऑड नंबर ले लो, इनमें दो का डिफरेंस होता है। तो इस लॉजिक से गाइस क्या मैं एज्यूम कर लूं मेरा फर्स्ट कॉन्जिक्यूटिव ऑड नंबर है एक्स, तो सेकंड क्या बन जाएगा दो से ज्यादा, थर्ड क्या बन जाएगा दो से और ज्यादा, जैसे कि वन थ्री फाइव, जो ओरिजिनल है उससे दो से ज़्यादा ये है, जो ओरिजिनल है उससे चार से ज़्यादा ये है, वन थ्री फाइव अगर मैं एग्जाम्पल लूँ तो, ये तो तीनों ऑड ना, या फिर आप थ्री फाइव सेवन लो फिर भी यही मिलेगा। तो इतना तो आपको पता है कि अगर वो कॉन्जिक्यूटिव ऑड है या इवन भी होता तो भी उसमें दो दो का डिफरेंस होता है हर कॉन्जिक्यूटिव ऑड या इवन में। तो इस बार बोला है कि भाई कॉन्जिक्यूटिव ऑड इंटीजर है और क्वेश्चन ने इस बार उस लॉजिक से हमने ये एज्यूम कर लिया। Now three times the first of three, वो बोल रहा है जो इन तीनों में जो पहला है, इन तीनों में जो पहला यानी कि कौन एक्स, उसका three time, three time the first of three, तो इन तीनों में से जो फर्स्ट है उसका थ्री टाइम यानी कि थ्री एक्स, क्योंकि फर्स्ट है एक्स, उसका three time three x of three consecutive odd integer is three more. पता है ये थ्री एक्स क्या है, तीन से ज्यादा है, थ्री मोर बोला इसलिए प्लस, लेस बोला होता तो माइनस करते, थ्री माइनस करते हैं ना, जो आपने पिछले क्वेश्चन में देखा भी था। तो is three more than twice the third number, ये तीन से ज्यादा है किसके कंपैरिजन में, ट्वाइस द थर्ड नंबर। तो थर्ड नंबर क्या है एक्स प्लस फोर, उसके ट्वाइस से तीन ज्यादा, इसके ट्वाइस से तीन ज्यादा कौन है, फर्स्ट नंबर का थ्री टाइम्स जो भी है, ठीक है। So find the third integer, तो ये निकालने आपको बोला है। गाइस खत्म, पूरा क्वेश्चन एक इक्वेशन बन गया है, एक्स के फॉर्म में सॉल्व कर लो थ्री एक्स। जब एक सिंगल वेरिएबल के फॉर्म में इक्वेशन बनता है ना तो जनरली सॉल्व हो जाता है डायरेक्ट। जब ऐसे ए बी, आपको मतलब ये भी अब क्लैरिटी आ रही होगी कि कब गोइंग विथ ऑप्शन जाना है और कब इक्वेशन को डायरेक्ट सॉल्व करना है। जब एक सिंगल वेरिएबल है खत्म करो सॉल्व करके यार, क्यों टेंशन पाल रहे हो, है ना। या फिर जब ए बी कभी कभी थ्री डिजिट्स होते हैं, सी कभी कभी ए बाय बी जो आपने देखा बी बाय ए, ऐसा कुछ हो तो फिर वहां पे ज्यादा बेटर होता है विथ ऑप्शन। खत्म, सो बात की एक बात, जितने ज्यादा ये वेरिएबल इन्वॉल्व हो रहे हैं going with option is the best option. एक ही वेरिएबल का क्वेश्चन बन रहा है, खत्म, डायरेक्ट सॉल्व करो, ऑप्शन की जरूरत भी नहीं। तो देखो three x as it is, two इस पूरे ब्रैकेट को मल्टीप्लाई करेगा, two x plus eight plus three, ये इधर गया, एक्स हुआ इलेवन। सो ये तो आपको एक्स मिला है, गलती से भी इलेवन ढूंढना मत ऑप्शन में, क्योंकि ऑप्शन ने दिया है धोखा।
हमेशा एक से आंसर नहीं होता है, इस बार ठीक से अलर्ट रहो, वही तो बोल रहा हूँ। उसने बोला क्या है, फाइंड थर्ड इंटीजर, यानी ये बोला है उसने। एक से यानी फर्स्ट है वो नहीं पूछा है, थर्ड इंटीजर क्या है, इलेवन प्लस फोर, फिफ्टीन पे मारो टिक। हमका सिंपल है, थ्री कॉन्जिक्यूटिव ऑड इंटीजर हमने ले लिया एक्स, दो दो का डिफरेंस मेंटेन करते हुए, common sense, x plus two x plus four. तो बोल रहा है जो फर्स्ट नंबर है उसका थ्री टाइम, फर्स्ट है एक्स उसका थ्री टाइम्स, इस थ्री मोर, थ्री मोर बोला इसलिए plus three, then twice of the third, तो ट्वाइस ऑफ द थर्ड। बस ये टू इन दोनों को मल्टीप्लाई करेगा, एक्स को भी फोर को भी कर दिया, plus three as it is, इसको सॉल्व किया, एक्स एक साइड में, कांस्टेंट एक साइड में, इलेवन, बट इलेवन पे टिक मत करो, ये तो फर्स्ट है, क्वेश्चन ने थर्ड बोला है तो इलेवन प्लस फोर, सेकंड बोला होता तो इलेवन प्लस टू। चमका। और ये भी आपने चमकाया कि सिंगल वेरिएबल के फॉर्म में डायरेक्ट सॉल्व करो, मल्टीपल वेरिएबल है, गोइंग विथ ऑप्शन। <clears throat> चलो guys, now the sum of digit of two digit number is fifteen. कोई तो टू डिजिट नंबर है, अगेन मैं मान लेता हूँ वो टू डिजिट नंबर कौन है, ए बी। तो क्वेश्चन बोल रहा है उसके डिजिट का sum is fifteen and the difference is three. अब डिफरेंस उसने ऐसा थोड़ी बोला है ना कि ए का बी से या बी, भाई सम में फर्क नहीं पड़ता है, सम आप ए प्लस बी बोलो या बी प्लस ए बोलो, one and the same thing. लेकिन डिफरेंस में ऐसा थोड़ी होता है ना कि जो ए माइनस बी आएगा वही बी माइनस ए आएगा, नहीं। इस क्वेश्चन को बहुत अच्छे से समझो गाइज, मेजॉरिटी स्टूडेंट यहाँ पे फंसते हैं, वो देखते हैं कि भाई एक कोई तो टू डिजिट नंबर है, उसके डिजिट का सम फिफ्टीन है, एकदम हलवा कंडीशन, एंड उसी के डिजिट का difference is three, the difference between the digit is three, find this two digit number. Student बोलते हैं सर इसको तो आँखों से सॉल्व करेंगे, जरूरत नहीं हमें बोर्ड की, पेन की, पेपर की, आँखों से सॉल्व करेंगे। सिंपल एक ऐसा टू डिजिट नंबर है जिसके डिजिट का सम फिफ्टीन होना चाहिए, जिसके डिजिट का डिफरेंस थ्री होना चाहिए। वो आँखों से जाते हैं, पहले ऑप्शन पे नजर डालते हैं, six plus nine sir digit का sum fifteen, nine minus six sir digit का difference three, sir A is the answer. भाई गलत गलत, क्योंकि ए आंसर है तो ये कहा गलत है मुझे बताओ। अगेन डिजिट का सम फिफ्टीन, डिजिट का डिफरेंस थ्री, तो ये भी तो करेक्ट है। तो कौन से लॉजिक पे आप बोल रहे हो कि उसने कहीं पर भी ऐसा नहीं बोला है कि टेंस के डिजिट का डिफरेंस फ्रॉम यूनिट का डिजिट या यूनिट के डिजिट का डिफरेंस फ्रॉम टेंस, यानी ए माइनस बी, सम में फर्क नहीं पड़ेगा। इसलिए मैं सम का बोल ही नहीं रहा हूँ, उसने टेंस प्लस यूनिट बोलो, यूनिट प्लस टेंस बोलो, लेकिन डिफरेंस में टेंस माइनस यूनिट या यूनिट माइनस टेंस ऐसा कुछ भी नहीं बोला। फिर बोल दिया दोनों डिजिट का डिफरेंस ये थ्री है, दोनों डिजिट का डिफरेंस तो ए माइनस बी भी थ्री हो सकता है या बी माइनस ए भी थ्री हो सकता है, और यहाँ हो रहा है सम तो देखो सिक्स प्लस नाइन लो तो भी फिफ्टीन हो रहा है, नाइन प्लस सिक्स लो तो भी फिफ्टीन हो रहा है, लेकिन डिफरेंस देखो इस बार यूनिट माइनस टेंस थ्री आ रहा है, और इस बार टेंस माइनस यूनिट थ्री आ रहा है। बट उसने स्पेसिफाई कुछ भी नहीं किया कि टेंस माइनस यूनिट लेना है, यूनिट माइनस टेन। तो गाइज हम क्या बोलेंगे, आंसर है नो। सर फिर क्या बोलेंगे, सी नो, हम बोलेंगे डी, कांट बी डिटरमाइन। हाँ ये तो हो ही नहीं रहा है, क्योंकि देखो इसमें फिफ्टीन आ रहा है सम, लेकिन एट माइनस सेवन वन ही आ रहा है, तो भले ही बी गया, लेकिन गाइज यहाँ पे अब फिर भी दो ऑप्शन है ना, जो क्वेश्चन ने जितना बोला है दोनों को सेटिस्फाई कर रहा है, इन दोनों कंडीशन को ये दोनों ऑप्शन पूरी तरह सेटिस्फाई कर रहे हैं। तो यहाँ पे फिर हम क्या करेंगे, अक्कड़ बक्कड़ बम्बे वो अस्सी नब्बे ना, हाँ जिस पे सौ आया उस पर टिक कर दो, नहीं, ठीक है, कांट बी डिटरमाइन, इस ऑप्शन को रिस्पेक्ट दो। अब चमका गाइस, तो बहुत इजी क्वेश्चन था, बस यहाँ पे majority student go with the flow, पहला ऑप्शन ट्राई करते, सेटिस्फाई हो गया, टिक कर देते, है ना। लेकिन यहाँ पे ठीक से समझो, उसने डिफरेंस बोला और डिफरेंस में मैटर करता है कि आप ए माइनस बी ले रहे हो या बी माइनस ए, बट उसने वो स्पेसिफाई नहीं किया है। तो एक ऑप्शन में ए माइनस बी भी थ्री आ रहा है, दूसरे ऑप्शन में बी माइनस ए भी थ्री आ रहा है, दोनों अपने अपने जगह सही है, इसलिए करेक्ट आंसर दोनों भी नहीं है। करेक्ट आंसर क्या है, इसलिए तो उसने कांट बी डिटरमाइन आंसर दिया ना। कांट बी डिटरमाइन का मतलब ही है कि हम ठोस सबूतों के साथ नहीं बता सकते करेक्ट आंसर कौन सा। नन ऑफ दीज और कांट बी डिटरमाइन में बहुत फर्क है। जब ऑप्शन में नन ऑफ दीज होता है तो उसका मतलब क्या होता है, हमारा आंसर आ गया है, करेक्ट आंसर आ गया है, कॉन्फिडेंट वाला, कॉन्फिडेंस वाला आंसर आ गया है, लेकिन वो ऑप्शन में नहीं है, इसलिए नन ऑफ दीज है ना। ये हुआ नन ऑफ दीज की स्टोरी। लेकिन कांट बी डिटरमाइन मतलब क्या, हमारा आंसर आ ही नहीं रहा है क्योंकि डेटा इनफ नहीं है, डेटा सफिशिएंट नहीं है जिस पे हम ठोस आंसर पे पहुंचे। हमें ये भी सही लग रहा है, ये भी सही लग रहा है, इसलिए कांट बी डिटरमाइन। चमका गाइस, है ना। तो दैट्स इट दोस्तों, this is all about constraint based case. चमका होगा आपको, तो यही करना है। ओमेट की डायरेक्ट वैरायटी मैं बार-बार बोल रहा हूँ, कैट में आपको इनडायरेक्टली बहुत काम आएगी, कंडीशन को समझने में, Constraint को समझने में, कंडीशन बनाने में और विथ ऑप्शन के अप्रोच को खासकर समझने में, ठीक है गाइस। और ये चीज़ भी समझो, सौ बात की एक बात इस टॉपिक का अगर मैं थंब रूल बताऊँ, थंब रूल कि जो सबसे बेस्ट आइडिया ऐसे क्वेश्चन को सॉल्व करने की, तो जो ज़्यादा वेरिएबल से भरे हुए होते हैं उसको ऑप्शन से करो, जो सिंगल वेरिएबल के फॉर्म में इक्वेशन होता है उसको डायरेक्ट करो, फिनिश। तो आई होप आपको क्लियर होगा। नेक्स्ट टॉपिक में मिलते हैं, तब तक के लिए bye bye, good day, take care, enjoy.